अ वेरी बिग थैंक्स उन सब वैल्यूबल सब्सक्राइबर्स को जिन्होंने मेरी पिछली वीडियो में कमेंट्स किए। दोस्तों इमेजिन कीजिए एक ऐसा कंप्यूटर जो आज तक का सबसे पावरफुल कंप्यूटर है, जो पलक झपकते ही मिलियंस ऑफ Passwords क्रैक कर दे। इनफैक्ट कोई भी ऐसा प्रॉब्लम सेकंड्स में सॉल्व कर दे जिसे आज के सुपर computers नहीं कर पा रहे हैं। एक ऐसा कंप्यूटर जो Cryptography जैसे टेक्नोलॉजी को ब्रेक कर सकता है, और ये खतरे की बात है क्योंकि Cryptography इस सदी की सबसे इंपॉर्टेंट और पावरफुल इन्वेंशन है डेटा को सिक्योर और प्राइवेट रखने के लिए। मैं बात कर रहा हूँ Quantum Computers के बारे में। टेक जायंट जैसे गूगल और आईबीएम ने ऐसे Quantum Computers को डेवलप भी कर लिया है और इसमें काफ़ी प्रोग्रेस भी पा ली है, जो दोबारा बहुत ही अलार्मिंग बात है क्योंकि इन computers की मदद से वो टेक जायंट्स ऐसे काम कर सकते हैं जो हमारे डेटा प्राइवेसी या बिटकॉइन जैसे एसेट्स के लिए बहुत बड़ा खतरा है। पर यह सब जो मैंने अभी बोला इसमें कितनी सच्चाई है और ये Quantum Computers काम कैसे करते हैं और क्या सच में हमारे Passwords या बिटकॉइन Cryptography को ये Quantum Computers आराम से ब्रेक कर सकते हैं, यही बात होगी आज की वीडियो में। Welcome to anonymous tech teller. और क्या है इन Quantum Computers का फंडा, आओ बताता हूँ। आज का वीडियो शुरू करने से पहले हमारे सब्सक्राइबर प्रोटॉन गेमिंग के रिक्वेस्ट का फटाफट जवाब दे देते हैं। उन्होंने पूछा था कि किरिन 9000 वर्सेस स्नैपड्रैगन 888 का कंपैरिजन। दोस्तों दोनों किरिन 9000 और स्नैपड्रैगन 888 5G enabled flagship chipset हैं। इनकी परफॉर्मेंस को नंबर में कंपेयर करें तो इसमें क्लियर विनर स्नैपड्रैगन 888 है क्योंकि दोनों एन टू टू और गीकबेंच स्कोर में किरिन 9000 की परफॉर्मेंस स्नैपड्रैगन 888 से कम रही है। लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं कि नंबर्स पर भरोसा नहीं करना चाहिए, इसलिए इनकी ऑप्टिमाइजेशन को देखा जाए तो भी स्नैपड्रैगन 888 विनर है क्योंकि किरिन 9000 को हुआवे डिवाइसेस और हार्मनी ओएस के लिए डेवलप किया गया है और इसकी वजह से एंड्रॉयड की मोस्ट ऐप्स और गेम्स किरिन 9000 प्लेटफॉर्म पे अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। और वहीं स्नैपड्रैगन जो इतने लंबे समय से एंड्रॉयड मार्केट को डिवाइसेस दे रहा है, बेटर परफॉर्म करेगा। इन शॉर्ट इस कंपैरिजन का विनर है स्नैपड्रैगन 888। और अब वापस आते हैं आज की वीडियो के टॉपिक पे जो है Quantum Computers. दोस्तों आज की वीडियो समझने के लिए हमें पहले समझना पड़ेगा कि Quantum Computers क्यों पावरफुल हैं या ये हमारे रेगुलर यूज़ होने वाले कंप्यूटर से डिफरेंट कैसे हैं और इसमें अलग और एडवांस बात है क्या आखिर में। दोस्तों हर कंप्यूटर बिट सिस्टम पे काम करता है जिसे कंप्यूटर की लैंग्वेज भी कहा जाता है। रेगुलर computers में बिट सिस्टम से डेटा प्रोसेस और ट्रांसमिट होता है, पर Quantum Computers में बिट के बजाय क्यूबिट यूज किया जाता है और यही है मेन डिफरेंस रेगुलर कंप्यूटर और Quantum Computers के बीच में। तो इस क्यूबिट में ऐसा क्या है जो Quantum Computers को एडवांटेज देता है? वेल, हम सब जानते हैं कि computers बाइनरी सिस्टम को यूज करते हैं और बाइनरी सिस्टम में होता है 1 और 0। हमारे रेगुलर computers में भी बिट यूज होता है जो एट ए टाइम या तो 1 हो सकता है या तो 0।
यानी वन और ज़ीरो दोनों एक साथ नहीं हो सकते बिट सिस्टम में। अब यही क्वांटम कंप्यूटर के क्यूबिट सिस्टम में भी सेम वन या ज़ीरो का कॉन्सेप्ट यूज़ होता है, पर फ़र्क इतना ही है कि क्यूबिट में एट ए टाइम वन और ज़ीरो दोनों हो सकते हैं। थोड़ा कंफ्यूजिंग है ना, पर यही डिफरेंस है जो Quantum Computers को एडवांस बनाता है। इसको और अच्छे से समझने के लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए कि एक बिट एक कॉइन है जिसके दो साइड्स हैं, वन और ज़ीरो, जैसे हेड्स या टेल्स, और ये कॉइन एक साथ एक टाइम पे हेड और टेल दोनों नहीं हो सकते, राइट? रॉन्ग। ये कॉइन एक टाइम पे दोनों हेड और टेल हो सकते हैं। अगर इस कॉइन को हवा में टॉस किया जाए तो टॉस होते वक्त इसकी कोई डिसाइडेड साइड नहीं होती है एट ए गिवन टाइम। ना तो ये कॉइन हेड्स है ना तो टेल्स, लेकिन एट द सेम टाइम ये हेड्स भी है और टेल्स भी, और ये चलता रहेगा जब तक कि कॉइन ज़मीन में गिर के एक परमानेंट साइड ना ले ले, जिसको देख के हम बोल सकें कि यार अब ये हेड्स है या ये टेल्स है। जब ये कॉइन हवा में टॉस हो रहा होता है, इस पोजीशन को क्वांटम कंप्यूटिंग में सुपर पोजीशन बोला जाता है। और यहाँ Quantum Computers के क्यूबिट एक टाइम पे दोनों वन और ज़ीरो हो सकते हैं, जो रेगुलर कंप्यूटर्स के बिट सिस्टम में पॉसिबल नहीं है। और यही वो फीचर है जो क्वांटम कंप्यूटर को आजकल के कंप्यूटर से लाख गुना फास्टर बनाता है, और ये हमारे फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी बात है, मतलब माइंड ब्लोइंग यार। अब आते हैं इस बात पे कि कैसे Quantum Computers password को ब्रेक कर पाएगा। जब भी हम कोई password सेट करते हैं तो वो भी बिट्स में होता है। 28 से 35 बिट्स के Passwords को वीक Passwords माना जाता है, 36 से 59 बिट्स के Passwords को ठीक-ठाक, 60 से 127 बिट के Passwords को स्ट्रॉन्ग Passwords और 128 प्लस बिट्स के Passwords को बेस्ट password माना जाता है। अब इस 128 बिट के password में 128 डिजिट के 1 या 0 हो सकते हैं। जैसे कि ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि 128 बिट का password कैसा होता है। मीन्स इस 128 बिट password में 1 और 0 कैसे भी सेट किया जा सकता है 128 डिजिट में। चलो हम इसको समझेंगे 3 बिट के password से। इस 3 बिट के password में बिट का कुछ भी 3 डिजिट का फॉर्मेट हो सकता है, जैसे 0 0 0, 0 0 1, 1 0 0, 1 0 1, 1 1 1 1 और ऐसे ही टोटल 9 कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं। और 128 बिट में टोटल इतने सारे कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं। क्यों है ना बहुत ज़्यादा। मैंने इतना सब इसलिए बताया क्योंकि अगर कंप्यूटर को 128 बिट का कोई password ब्रेक करना है तो उसको इतने सारे ज़ीरो और वन के राइट कॉम्बिनेशन को ढूंढना होगा। उसके लिए कंप्यूटर को हर 128 बिट के कॉम्बिनेशन को एक एक करके ब्रूट फोर्स मेथड से कंफर्म करना पड़ेगा जब तक कि सही password ना बैठ जाए। 3 बिट का password तो ठीक है, लेकिन 128 बिट के password को एक एक करके गेस करने में कंप्यूटर दिन, हफ्ते या महीने भी लगा सकता है, जो कि एक बहुत ही स्लो प्रोसेस है और इनएफिशिएंट भी। तो फिर इस प्रोसेस को फास्ट कैसे बनाया जाए? प्रस्तुत है Quantum Computers.
Quantum computer पे आके ये स्टोरी थोड़ी चेंज हो जाती है। यहाँ मैं 128 बिट का एग्जांपल नहीं लूँगा क्योंकि फिर मामला कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। थ्री बिट से समझते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले बोला था कि क्यूबिट में बिट वन और ज़ीरो दोनों एट ए टाइम हो सकता है, इसलिए सिर्फ तीन क्यूबिट्स एक्चुअली तीन बिट के सारे कॉम्बिनेशन को एक साथ रिप्रेजेंट करता है और इसी वजह से Quantum Computers में बस तीन बिट के कॉन्सेप्ट से कोई भी थ्री बिट password क्रैक किया जा सकता है विद इन सेकेंड्स। और सिर्फ थ्री बिट ही नहीं, कहा जाता है कि 128 बिट के Passwords को भी क्वांटम कंप्यूटर सेकेंड्स में क्रैक कर सकता है। इनफैक्ट ऐसा भी कहा जाता है कि बहुत सारी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स को क्वांटम कंप्यूटर एक साथ सॉल्व कर सकता है। चलो 128 बिट Passwords तक तो ठीक है, लेकिन क्रिप्टोग्राफिक Passwords जैसे क्रिप्टो करेंसी के प्राइवेट की जो शाह 256 हैश लॉगरिथम पे बेस्ड हैं, कहती हैं कि Quantum Computers उसे भी सेकंड्स में क्रैक कर सकता है। मैं बता दूं कि अगर गूगल और अमेजॉन दोनों उनके सारे सर्वर्स भी यूज़ कर लें तब भी 100 साल के पहले वो इस शाह 256 हैश लॉगरिथम का एक भी password या प्राइवेट की को क्रैक नहीं कर पाएंगे। तो आप अंदाज़ा लगा लो कि Quantum कंप्यूटर कितनी फास्ट चीज़ है। और बाय the way, अगर आपको ये Video पसंद आ रही है तो चैनल के सब्सक्राइब बटन पर एक क्लिक बहुत ही खुश कर देने वाली बात होगी। वेल, अभी तक बात हुई कि Quantum Computers क्या है और कैसे काम करता है, पर अब बात होगी कि ये सब कब होगा। वेल, जितना कुछ अभी तक मैंने बताया उसको एक्चुअली होने में अभी बहुत टाइम लगेगा, खासकर क्रिप्टोग्राफिक Passwords क्रैक करने के मामले में। 128 बिट के Passwords आज के लेटेस्ट computers भी क्रैक कर सकते हैं जैसे तैसे, लेकिन क्रिप्टोग्राफिक Passwords नहीं। वेल, Quantum Computers को भी क्रिप्टोग्राफिक Passwords क्रैक करने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। सिर्फ एक क्रिप्टोग्राफिक password क्रैक करने के लिए Quantum Computers को हज़ारों क्यूबिट्स की ज़रूरत पड़ेगी और क्यूबिट्स को इंक्रीज करना या बनाना बहुत ही टफ जॉब है, वो भी उनके सुपरपोजिशन फीचर की वजह से, जहां बिट एक टाइम पे वन और ज़ीरो दोनों हो सकता है, जो एक तरीके से बहुत ही अनस्टेबल पोजीशन है। और फिर जैसे जैसे क्यूबिट्स बढ़ते जाएंगे अनस्टेबिलिटी भी उतनी ही बढ़ती जाएगी और फेलियर के चांसेस भी उतने ही बढ़ते जाएंगे। और यही प्रॉब्लम Quantum Computers के टेक्नोलॉजी को सक्सेसफुल होने नहीं दे रहा है। Quantum Computers के टेक्नोलॉजी के ग्रोथ में और भी प्रॉब्लम्स हैं। सबसे पहले है ऑफ कोर्स पैसा, हमेशा की तरह। इसकी प्रोडक्शन और मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत हाई है, इसलिए अभी तक सिर्फ गूगल, आईबीएम और डीवेव जैसे टेक जायंट्स ही इसको बना पाए हैं, जिसमें से डीवेव का क्वांटम कंप्यूटर है 2000 क्यूबिट्स का, जो सिर्फ ऑप्टिमाइजेशन के प्रॉब्लम्स ही सॉल्व कर सकता है। आईबीएम का क्वांटम कंप्यूटर है 50 क्यूबिट का और गूगल का क्वांटम कंप्यूटर है 53 क्यूबिट्स का, और ये इनफ नहीं है आज के स्ट्रॉन्ग password ब्रेक करने के लिए। और दूसरा है टेम्परेचर। सुपर कंप्यूटर्स को रन करने के लिए बहुत ही एक्सट्रीम लो टेम्परेचर्स मेंटेन करने पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल डी-वेव का क्वांटम कंप्यूटर नेगेटिव 273 डिग्री सेल्सियस पे काम करता है, जो आउटर स्पेस का टेम्परेचर है, और ऐसे वर्किंग एनवायरनमेंट को बनाना और मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल काम है। इसका मतलब हम सब अभी रिस्क से तो बहुत दूर हैं, लेकिन अगर Quantum Computers परफेक्ट हो गए तो भाई अगर ऐसा हो गया तो सिर्फ password या बिटकॉइन ही नहीं बल्कि पूरे इंटरनेट की सिक्योरिटी और नेशनल सिक्योरिटी भी रिस्क पे आ जाएगी। लेकिन टेंशन नॉट, क्योंकि क्वांटम रेसिस्टेंट Cryptography लॉगरिथम पे काम शुरू हो चुका है जो एक सिक्योर फ्यूचर दे सकता है। बट I am sure कि Quantum Computers को रिस्क से ज़्यादा एक अच्छी इन्वेंशन की तरह देखा जाएगा टेक्नोलॉजी के फील्ड में।
इस क्वांटम कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी को मेडिकल फील्ड में, रिसर्च फील्ड में, मैन्युफैक्चरिंग, डिफेंस और स्पेस के फील्ड में यूज करके एक बेटर और फास्ट दुनिया बनाई जा सकती है। लेकिन अभी भी एक बात है जो रिस्की लगती है और वो है क्वांटम कंप्यूटर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मिक्स। मीन्स एक ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट रोबोट जो कुछ भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, मीन्स कुछ भी। आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं। आ चुका है वीडियो को एंड। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव टेक वीडियोस के लिए stay tuned to anonymous tech teller.